नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है एक नई वीडियो में। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि education department government of Bihar के तरफ से बहुत बढ़िया वैकेंसी निकाला गया है। इस वैकेंसी में एग्जाम नहीं होगा। ये वैकेंसी जो है ना टोटली आपके एजुकेशन के मेरिट के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपने जो है ना, अगर आपके पास हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है तो आपका मेरिट में नाम आएगा। अगर आपको मेरिट में नाम आता है तो आपको अपने ब्लॉक में ही जॉब दिया जाएगा और उस ब्लॉक में आपको महीने में बस 20 दिन वर्क करना होता है और पर दिन का पाँच सौ रुपया दिया जाता है, महीने का दस हजार रुपया सैलरी दिया जाता है। इसमें आप फॉर्म भरेंगे तो जैसे ही आप एजुकेशन डिटेल्स और एक्सपीरियंस फिल कर लेंगे उसके बाद आपके सामने जो है ना फोटो signature का सेक्शन आएगा। यहाँ पे अगर हम बात करें तो सबसे पहले आपको फोटो अपलोड करना है। फोटो का डायमेंशन बोला गया है कि 200 पिक्सल विड्थ होना चाहिए और 230 पिक्सल इसका हाइट होना चाहिए। फोटो सेल्फी में नहीं होना चाहिए और 50 केबी से कम होना चाहिए। वही फोटो आपको जो है ना अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पे बोला गया है signature. अब देखिए signature जो है वो आपको इंग्लिश में करना है। सादे कागज पे ब्लू या ब्लैक कलम से signature करके उसका फोटो क्लिक कर लेना है और उसको क्रॉप कर लेना है और उस signature को आपको बनाना है। 140 पिक्सल इसका जो है ना विड्थ होना चाहिए और 60 पिक्सल जो है ना हाइट होना चाहिए, 20 केबी से कम का होना चाहिए। तो अगर मान लीजिए कि हम यहाँ पे चूज फाइल के ऊपर यहाँ पे क्लिक करेंगे और जैसे हम डेस्कटॉप में आते हैं यहाँ पे कोई एक फोटो ले लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि हम जैसे ये फोटो को हम ले लेते हैं। ये फोटो यहाँ पे लेने के बाद अगर हम यहाँ पे जो है ना अपडेट फोटो के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जो है ना मेरा फोटो अपलोड नहीं हुआ। इसका मतलब जो है ना इसका यही हाइट चाहिए और यही विड्थ चाहिए तभी अपलोड होगा। तो ये विड्थ और हाइट बनाने के लिए आपको गूगल पे न्यू टैब ओपन करना है और उस टैब पे आपको सर्च करना है I M A resizer. अब जैसे ही आप I M A resizer लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे आएगा I M A resizer dot com. इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे बोलेगा resize image in centimetre, millimetre, inch और पिक्सल। ये यहाँ पे आप देख लीजिएगा। नीचे में आपको जो है ना अपलोड इमेज का सेक्शन दिखेगा। यहाँ पे आप जो है ना मतलब जैसे ही आप यहाँ पे सिलेक्ट फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको फोटो सिलेक्ट करना होगा। तो जैसे मान लीजिए कि हम ये फोटो सिलेक्ट कर लेते हैं। ये फोटो सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सेटिंग्स है, तो सेटिंग्स में जो है ना यहाँ पे यूनिट है, तो यूनिट में हमको पिक्सल मांगा गया है तो हम यहाँ पे पिक्सल सिलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पे जो है ना बोला गया है कि 200 पिक्सल विड्थ होना चाहिए और 230 पिक्सल हाइट होना चाहिए। तो हम यहाँ पे जो है ना विड्थ में सिलेक्ट करेंगे 200 पिक्सल और हाइट में सिलेक्ट करेंगे 240 पिक्सल। इस तरह से सिलेक्ट करेंगे। फॉर्मेट यहाँ से जो है ना बहुत सारा ऑप्शन है, जैसे कि जेपीजी है, जेपीईजी है, पीएनजी है, पीडीएफ है। तो हम यहाँ से जेपीजी ही रहने देंगे और जो है ना नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद जो है ना कोई ऑप्शन आपको नहीं दिखेगा। इस ऑप्शन में से जो भी ऑप्शन है यहाँ पे कुछ क्लिक नहीं करना है और ऊपर चलना है। ऊपर में आपको ऑप्शन मिलेगा बैक का और नेक्स्ट डाउनलोड का, तो आप नेक्स्ट डाउनलोड के ऊपर क्लिक कीजिएगा। अब जैसे ही आप नेक्स्ट डाउनलोड के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे मेरा जो फोटो है यहाँ पे डाउनलोड हो गया है साढ़े सात केबी के आसपास, यानी कि पचास केबी से कम का है।
हम यहाँ पे Bihar KRP यानी कि की रिसोर्स पर्सन का जो वेबसाइट है इस पे आएंगे, चूज फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद डाउनलोड में आएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं I am Resizer से हमने डाउनलोड किया है documents को 28 फरवरी 2024 के डेट में, जेपीजी फॉर्मेट में 8 केबी में है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपलोड फोटो के ऊपर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही हम अपडेट फोटो के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा फोटो जो है ना वो अपलोड हो गया। अब signature अपलोड करना है, 140 पिक्सल विड्थ होना चाहिए और 60 पिक्सल हाइट होना चाहिए। हम यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आने के बाद हम इसको बैक करेंगे। बैक करने के बाद एक बार और बैक करेंगे। हम यहाँ पे फिर सिलेक्ट फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे। सिलेक्ट फाइल के ऊपर क्लिक करने के बाद ये signature हम सिलेक्ट कर लेते हैं। Signature हमने सिलेक्ट कर लिया। यहाँ से जो है ना यूनिट हम पिक्सल ही रहने देंगे और यहाँ पे जो है ना हम विड्थ करेंगे, कितना करना है मुझे विड्थ, तो हम एक बार देख लेते हैं कि 140 और 60, तो 140 विड्थ होना चाहिए और 60 हाइट होना चाहिए। तो हम यहाँ से जो है ना 140 इसका विड्थ करेंगे और यहाँ पे जो है ना हम इसका 60 मतलब पिक्सल जो है ना वो हाइट करेंगे। इस तरह से कर लेंगे। फॉर्मेट में हमारा जेपीजी ही रहेगा, नीचे में कुछ करना नहीं है, ऊपर चलना है और ऊपर आपको बैक और नेक्स्ट डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा। हम नेक्स्ट डाउनलोड के ऊपर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट डाउनलोड करते ही हमारा जो है ना ये लगभग एक केबी में डाउनलोड हो चुका है। हम यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आने के बाद हम चूज फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे। ये आप देख सकते हैं तीन केबी में हमने इसको डाउनलोड कर लिया है और यहाँ पे जो है ना 28 फरवरी 2024 को इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अपडेट signature के ऊपर हम क्लिक करेंगे। अब जैसे ही हम अपडेट signature के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख लीजिए मेरा signature भी अपलोड हो गया, फोटो भी अपलोड हो गया। ये दोनों आपको अपलोड करने का प्रोसेस पता चल गया होगा। अब यहाँ पे बोलेगा जैसे signature has been updated successfully, अब आपको यहाँ पे गो टू होम के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप गो टू होम के ऊपर क्लिक करेंगे तब आपको यहाँ पे नीचे में documents का सेक्शन मिलेगा, तो आप documents के ऊपर क्लिक कीजिएगा। Documents के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है ना जो भी आपको documents अपलोड करना है वो ब्लैक एंड व्हाइट में अपलोड करना है, यानी कि कोई भी documents आपका जो है ना वो रंगीन नहीं होना चाहिए। फोटोकॉपी का फोटो खींच के आपको अपलोड करना है, जो कि पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना है। यहाँ पे आपको अपलोड करना है मैट्रिक का सर्टिफिकेट, उसके बाद अपलोड करना है मैट्रिक का मार्कशीट, उसके बाद अपलोड करना है इंटरमीडिएट का सर्टिफिकेट, उसके बाद अपलोड करना है इंटरमीडिएट का मार्कशीट, उसके बाद अपलोड करना है ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट, उसके बाद अपलोड करना है ग्रेजुएशन का मार्कशीट, उसके बाद अपलोड करना है अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन का जानकारी दिया है तो उसका सर्टिफिकेट, फिर यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएशन का मार्कशीट, उसके बाद यहाँ पे जो है ना अगर आपका कास्ट सर्टिफिकेट है, जैसे अगर आप ईबीसी हैं, बीसी हैं, ईडब्ल्यूएस हैं, तो आपको एससी एसटी तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पे जो है ना डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी कि निवास प्रमाण पत्र अपलोड करना है। सभी documents 400 केबी से कम के बीच में अपलोड करना है और यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर भी आपको लिखना है। तो ये Resize करने के लिए आपको जो है ना यहाँ पे आना है और आपको यहाँ पे लिखना होगा JPG to PDF, JPG to PDF लिख के यहाँ पे सर्च करेंगे। अब जैसे ही आप ये सर्च करेंगे तो यहाँ पे एक वेबसाइट आएगा www.ilovepdf.com, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे सिलेक्ट जेपीजी इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे। और यहाँ पे मान लीजिए कि हम डेस्कटॉप में आते हैं और हम एक डॉक्यूमेंट्स को बना के दिखा देते हैं। जैसे ये टेंथ का सर्टिफिकेट है, इसके ऊपर हमने क्लिक कर लिया। आपको कुछ नहीं करना है, फोटो सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे कन्वर्ट टू पीडीएफ के ऊपर क्लिक करना है। कन्वर्ट टू पीडीएफ के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे डाउनलोड पीडीएफ का ऑप्शन है, इसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे। अब जैसे ही आप डाउनलोड पीडीएफ के ऊपर क्लिक करेंगे, ये मेरा पचासी लगभग छियासी केबी में डाउनलोड हो गया। यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे आने के बाद चूज फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे, डाउनलोड में आएंगे, लगभग छियासी केबी में अभी हमने पीडीएफ में बनाया है 28 फरवरी 2024 को। इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है ना मेरा डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो गया। अब यहाँ पे हम सर्टिफिकेट का नंबर लिख देंगे। तो इस तरह से जो है ना आप अपना सर्टिफिकेट बनाएंगे और जो पीछे मैंने बताया उस तरह से आप लोग फोटो बनाएंगे। तो आपको पता चल गया होगा जो केआरपी का की रिसोर्स पर्सन का वैकेंसी निकाला गया है बिहार में, इसमें आप लोग फोटो, signature एंड documents को कैसे बना के अपलोड करेंगे। अगर पूरा documents बारी-बारी से हम बना बना के अपलोड करें तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा, इसलिए आप लोगों को मैंने एक ही documents करके बताया। सेम प्रोसेस से सभी documents आपका जो है ना अपलोड होगा। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए एंड ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे विदा लेना चाहूंगा। तब तक आप लोग देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल formfillupkiknowledge। जय हिंद, जय भारत।